किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे लहसुन की फसल में जो पौधे की ऊपर वाली पत्तियां पीली पड़कर सूख जाती है, वो समस्या लहसुन की फसल में क्यों आती है और इस समस्या को हम किस प्रकार से ठीक कर सकते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ में बात करने वाले हैं और आपके साथ में एक बहुत ही बढ़िया जानकारी शेयर करने वाले हैं। किसान भाइयों, अगर आपने भी इस वर्ष लहसुन की फसल लगा रखी है तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होगा और इस वीडियो में जो जानकारी दी जाएगी वो कहीं ना कहीं आपकी लहसुन की फसल में फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिए और वीडियो शुरू करने से पहले जो किसान भाई चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए ताकि आगे भी आपको हमारे चैनल पर नई नई जानकारियाँ देखने को मिलती रहें। किसान भाइयों, बात करते हैं लहसुन के बारे में। लहसुन की पत्तियां, आपने देखा होगा आपके खेत पर जब आप लहसुन की फसल लगाते हैं तो जब लहसुन की फसल एक महीना या फिर 40 दिन के आसपास हो जाती है तो लहसुन की पत्तियां ऊपरी छोर से पीली पड़ना शुरू हो जाती है और धीरे धीरे पत्तियां ऊपर से सूखना शुरू हो जाती है। तो अब यह समस्या किस वजह से आती है? देखिए किसान भाइयों, यह जो समस्या है आमतौर पर लहसुन की फसल के जीवन काल का एक हिस्सा होती है, लेकिन अगर यह समस्या ज़्यादा मात्रा में आती है तो फिर इस समस्या के आने के पीछे कई कारण आ सकते हैं, जैसे कि पोषक तत्वों की कमी। अब इसको दूर हम किस प्रकार से कर सकते हैं? इसको दूर करने के लिए हमें समय-समय पर अपनी लहसुन की फसल में पोषक तत्वों की पूर्ति करनी पड़ेगी। इसके लिए मैं आपको एक दो उपाय बता रहा हूं, तो आप इन दोनों में से किसी एक तरीके का यूज कर सकते हैं। किसान भाइयों, पहला तरीका है, अगर आपकी लहसुन की फसल में थ्रिप्स फंगस जैसी समस्या लग रही है तो इस वजह से भी लहसुन की पत्तियां ऊपरी सिरे से सूखना शुरू हो जाती है, तो आप किसी बढ़िया कीटनाशक और फंगिसाइड का स्प्रे कर लीजिए। वहीं अगर आपने किसी खाद का यूज नहीं किया है और आपकी लहसुन महीना डेढ़ महीना की हो गई है तो आप उसमें तुरंत खाद डाल दीजिए। अब खाद में आप यूरिया खाद ले सकते हैं। यूरिया खाद के साथ में चार kilogram Biovita, mycorrhiza, humic acid जैसे खादों को मिश्रित करके एक साथ में लहसुन की जड़ों के पास डालकर पिलाई कर दीजिए, तो आपकी लहसुन में जो पीलापन की समस्या आ रही है वो समस्या बिल्कुल दूर हो जाएगी। वहीं किसान भाइयों, जब टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो ऐसी समस्या देखी जाती है।
अब टेम्परेचर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो ऐसी समस्या सभी किसानों के खेतों में आएगी, इसका कोई तोड़ नहीं है। लेकिन अगर पोषक तत्वों की कमी से या फिर कीट फंगस की वजह से यह समस्या आ रही है तो इसको हम दूर कर सकते हैं। तो आप कीटनाशक फंगिसाइड का यूज कर सकते हैं और खाद का उपयोग भी कर सकते हैं और इस समस्या को दूर कर सकते हैं। किसान भाइयों, आपकी लहसुन की स्थिति इस समय पर कैसी है, क्या वह कमज़ोर हो रही है या फिर अच्छी तरीके से ग्रोथ से चल रही है, कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपकी कोई राय हो या फिर आपकी कोई डिमांड हो तो कमेंट में ज़रूर बताइए। हम मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ में। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।